Hello everyone, आज हम पढ़ने वाले हैं buerger's disease के बारे में, जिसे हम Thromboangiitis obliterans के नाम से भी जानते हैं। Thromboangiitis obliterans tau. Buerger's disease क्या होती है? ये ये एक आर्टरीज की डिजीज़ है। आर्टरीज में भी middle and small sized artery, middle and small sized artery में क्रोनिक इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है, इसीलिए इसका दूसरा नाम क्या होता है? Thromboangiitis obliterans. थ्रोम्बो मतलब थ्रोम्बस का फॉर्मेशन, एंजाइटिस मतलब आर्टरीज का इन्फ्लामेशन, obliterans मतलब ऑब्स्ट्रक्शन हो जाना आर्टरीज के अंदर। क्यों? थ्रोम्बस की वजह से। ओके, देखिए ये आर्टरी का क्रॉस सेक्शन है। नॉर्मल आर्टरी का ल्यूमन पेटेंट होता है, मतलब इसमें ईजिली ब्लड फ्लो हो जाता है, लेकिन जब Thromboangiitis obliterans की कंडीशन होती है तो ये ल्यूमन ब्लॉक हो जाता है क्योंकि इसमें थ्रोम्बस का फॉर्मेशन हो जाता है। Definition buerger's disease क्या है? ये एक सेगमेंटल, मतलब सेगमेंटल मतलब पूरी आर्टरीज की लाइनिंग में नहीं होती है, कोई कोई सेगमेंट्स में होती है और प्रोग्रेसिव रहती है, मतलब और प्रोग्रेसिव मतलब पहले इतना ल्यूमन इन्वॉल्व हुआ, फिर इतना, फिर इतना, अब धीरे धीरे ये कंडीशन डेवलप्ड होती है। ऑक्लूसिव मतलब यहाँ ऑक्लूजन होता है, मतलब ल्यूमन ऑक्लूड होता है, बंद होता है क्योंकि क्लॉट फॉर्मेशन हो जाता है, थ्रोम्बस क्लॉट फॉर्मेशन हो जाता है। और क्या है, ये एक इन्फ्लामेटरी डिजीज़ है आर्टरीज़ की, मतलब यहाँ पे हमें आर्थराइटिस देखने को मिलता है। आर्थराइटिस भी कौन सा? पैन आर्थराइटिस, मतलब तीनों लेयर्स जो है, तीनों लेयर्स ही इन्वॉल्व होती है, ट्यूनिका इंटीमा, ट्यूनिका मीडिया और ट्यूनिका एक्सटर्ना। तो इन तीनों लेयर्स में हमें इन्फ्लामेशन देखने को मिलता है आर्टरीज का। तो this is buerger's disease. अगर हम बात करें साइट की कि buerger's disease हमें कहाँ देखने को मिलती है, तो मेनली ये लोअर लिम्स में ज़्यादा देखने को मिलती है और लोअर लिम्स की आर्टरीज जैसे कि dorsalis pedis artery, posterior tibial artery and popliteal artery. Pathophysiology की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मेनली इन्फ्लामेशन होता है, जिसे हम कहते हैं पैन आर्थराइटिस, मतलब तीनों लेयर्स का इन्फ्लामेशन हो जाना आर्टरीज की। और इन्फ्लामेशन होने के कारण इन्फ्लामेशन होता है तो न्यूट्रोफिल्स वहाँ आते हैं, जीएन सेल, ये सब यहाँ पे इन्फिल्ट्रेशन करते हैं, क्लॉट का फॉर्मेशन होता है और ल्यूमन नैरो हो जाता है, जिसके कारण प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिलता है। और मेनली हमें पता है ये डिस्टल पार्ट्स को इन्वॉल्व करता है, मतलब इसका मेन रिलेशन पाया गया है स्मोकिंग के साथ। जो लोग स्मोक करते हैं ये लोग रिस्क फैक्टर में आ जाते हैं। स्मोकिंग जो आर्टरीज की एंडोथेलियल लाइनिंग है उसको डैमेज करते होती है और वहाँ पे क्लॉट फॉर्मेशन होता है और प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिलता है, जिसके कारण हमें टिपिकल साइंस एंड सिम्टम्स आते हैं buerger's disease के। बात करें तो फीमेल के कंपैरिजन में मेल्स को ज़्यादा buerger's disease होने के चांसेस रहते हैं। एज ग्रुप तो 20 टू 40 इयर्स ऑफ एज। अब हम बात करते हैं क्लिनिकल फीचर्स के। तो जैसा कि हमें पता है कि ये मोस्टली डिस्टल पार्ट्स को इन्वॉल्व करता है, जैसे कि हमारी फिंगर्स हो गई। तो अगर आर्टरीज ऑक्लूड हो जाएगी, उसका ल्यूमन नैरो हो जाएगा, उसमें इन्फ्लामेशन हो जाएगा, तो प्रॉपर ब्लड सप्लाई वो नहीं दे पाएंगी उस पार्ट को। अगर प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं रहेगा तो, तो उसमें हमें कलर चेंजेस देखने को मिलेंगे, वहाँ का पार्ट पेल हो जाएगा। और जब बहुत ज़्यादा ही ऑक्लूजन हो जाए तो उस पार्ट में ऑक्सीजन का लेवल भी बहुत कम हो जाएगा, जिसके कारण वो ब्लूइश वॉयलेट कलर के हमें दिखेंगे। पुअर ब्लड सप्लाई के कारण हमें एब्सेसेस या फिर सोर अल्सर देखने को मिलते हैं इसमें। ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि जो आर्टरीज़ का ल्यूमन है वो ब्लॉक्ड हो चुका है। तो क्लिनिकल फीचर्स की अगर हम बात करें तो सबसे इम्पॉर्टेंट आ जाता है इसमें इंटरमिटेंट क्लॉडिकेशन। इंटरमिटेंट क्लॉडिकेशन का मतलब क्या होता है? इंटरमिटेंट मतलब जो कभी-कभी हो रहा है, कंटिन्यूसली वो कंडीशन नहीं है। और क्लॉडिकेशन मतलब पेन ड्यूरिंग एक्सरसाइज होता है कि जो पेन होता है वो सिर्फ एक्सरसाइज के टाइम पर ही होता है, रेस्ट के टाइम पर नहीं होता है। इनिशियल स्टेज में पेशेंट को इंटरमिटेंट क्लॉडिकेशन होता है, लेकिन जब डिजीज़ प्रोग्रेस करती है तो पेशेंट को रेस्ट के टाइम पे भी पेन होता है। और third symptom is Raynaud's phenomena. तो रोनॉड्स फिनोमिना क्या होता है? मतलब कि कोल्ड एक्सपोजर में जो हमारी स्मॉल वेसल्स है, हमारे फिंगर्स एक्सट्रीमिटीज़ की जो स्मॉल वेसल्स है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है और उसमें कलर चेंजेस देखने को मिलते हैं। पहले वो पार्ट पेल हो जाता है, फिर ब्लू होता है मतलब वॉलेट हो जाता है और फिर वापस रेड हो जाता है। Fourth symptom is trophic changes, मतलब स्किन के ऊपर चेंजेस देखने को मिलते हैं क्योंकि प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं है तो वहाँ अल्सर फॉर्मेशन हो जाता है, तो गैंग्रीन और अल्सर का फॉर्मेशन यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं मिल रहा है तो जिस पार्ट को ब्लड सप्लाई नहीं मिल रहा है तो वहाँ के जो हेयर्स है वो भी डिमिनिश हो जाएंगे, वो भी चले जाएंगे, तो loss of hair. Sixth symptom is skin की एट्रोफी हो जाना, नहीं मिल रहा है। Seventh symptom is brittle nails. Eighth symptom is thrombophlebitis. Thrombo मतलब थ्रोम्बस और फ्लेबाइटिस मीन्स वेन्स। तो वेन्स में जब थ्रोम्बस का फॉर्मेशन हो जाए मतलब क्लॉट्स बन जाए तो वो कंडीशन को हम कहते हैं थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस। इन्वेस्टिगेशन की अगर हम बात करें तो इसमें हम करवाते हैं आर्टीरियोग्राफी, मतलब आर्टरीज की इमेजिंग करवाते हैं। ग्राफी करवाने पर हमें एक स्पेशल डिफॉर्मिटी मिलती है जिसे हम कहते हैं कॉर्क स्क्रू डिफॉर्मिटी। ये इसलिए देखने को मिलती है क्योंकि जब हम डॉपलर से आर्टीरियोग्राफी करवाते हैं तो ऑक्लूजन हो गया है आर्टरीज में तो कोलेट्रल्स डेवलप्ड हो जाते हैं। अगर एक आर्टरीज में यहाँ ऑक्लूजन है तो लेकिन ब्लड सप्लाई तो पहुँचा नहीं है तो उसके आजू बाजू कोलेट्रल्स डेवलप्ड हो जाते हैं, तो उसका अपीयरेंस स्क्रू में कैसा होता है ना, इस टाइप से दिखता है, इसलिए हम इसे कहते हैं कॉर्क स्क्रू डिफॉर्मिटी। treatment पार्ट की अगर हम बात करें तो हमें पता है कि ये उन्हीं लोगों को अफेक्ट करता है जो स्मोक करते हैं और जो टोबैको चीविंग करते हैं, ठीक है। तो हम उसे अवॉइड करने का बोलेंगे कि आप अवॉइड करें स्मोकिंग एंड टोबैको।
पेशेंट को पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है वॉक करने पर भी, तो हम उसे एनाल्जेसिक्स मतलब पेन रिलीवर्स एडवाइस करते हैं। अगर कोल्ड एक्सपोजर से सिम्टम्स आ रहे हैं, जैसे कि रोनॉट्स फिनोमिना में होता है, जिसमें कोल्ड एक्सपोजर के कारण आर्टरीज जो रहती है वो बहुत ज़्यादा कंस्ट्रिक्ट हो जाती है, तो हम दे देते हैं पेशेंट्स को वैसो डायलेटर्स कि वो वेसल्स को डायलेट करे और प्रॉपर ब्लड सप्लाई हो और सिम्टम्स ना आए। So this is all about thromboangiitis obliterans or Buerger's disease. Hope you understood the topic. If you like the video, don't forget to like, subscribe to my channel. Thank you for watching.